Hello everyone, this is Alex Smith and welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द ambition के इस सेशन में। तो इस सेशन में हम बात करेंगे मेघालय के Kongthong गांव के बारे में, जो कि एक अनूठा गांव है और फेमस है अपनी एक अनूठी परंपरा के लिए। तो इसी के बारे में हम यहाँ पर वीडियो में बात करने वाले हैं, आपको वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हाल ही में न्यूज़ में रहा क्योंकि Prime Minister Narendra Modi जो है Kongthong village की विजिट पर थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। यदि आप चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Recently the Prime Minister Shri Narendra Modi has expressed gratitude to the people of Kongthong for a special tune in his honour and in appreciation of Government of India's effort in promoting the village as a prime tourism destination. तो रिसेंटली जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, Prime Minister Narendra Modi जो थे वो Kongthong village के टूर पर थे। यहाँ पर वो गए और Kongthong village में जो एक अनूठी परंपरा है उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो यहाँ के लोगों के द्वारा जो है Prime Minister के स्वागत में एक स्पेशल ट्यून जो है वो क्रिएट की गई, जिसकी सराहना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई और साथ ही में अप्रिसिएशन दिया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इस effort in promoting the village as a prime tourism destination. अब बात करते हैं यहाँ पर मेघालय के Kongthong village की। तो Kongthong village mainly Meghalaya में स्थित है आपका ये, which is also known as the whistling village. Whistling village के नाम से भी इसे जाना जाता है। Recently honoured Prime Minister Narendra Modi by making him a part of unique tradition that goes back centuries. अब इन्होंने जो है Prime Minister Narendra Modi ji को हिस्सा बनाया एक यूनिक ट्रेडिशन का। उनका एक यूनिक ट्रेडिशन है जो कि काफ़ी सेंचुरी से चला आ रहा है, तो उसका एक हिस्सा बनाया और Prime Minister को ऑनर किया। In this village located in lush rolling hills of north east state, everyone's name is a melody as mothers compose a special tune for each child when it is born. तो ये परंपरा क्या है? ये परंपरा कुछ इस प्रकार से है कि जब भी यहाँ पर किसी बच्चे का जन्म होता है तो उनकी माता जो है वो एक स्पेशल ट्यून जो है वो कंपोज करती है उस बच्चे के नाम पर। उस बच्चे के लिए जो है एक स्पेशल ट्यून यहाँ पर कंपोज की जाती है। और जब ये स्पेशल ट्यून कंपोज कर दी जाती है उस बच्चे के लिए, तो इस गांव का हर एक व्यक्ति जो है, जो mainly inhabited by the Khasi people, mainly Khasi people यहाँ पर जो है वो रिसाइड करते हैं, तो सभी लोग जो हैं उस पर्सन को जब भी वो बच्चा बड़ा होता है तो गांव के सभी लोग जो है वो जो मदर के द्वारा एक स्पेशल ट्यून कंपोज की गई होती है तो या फिर एक विसल आप इसे कह सकते हो, तो उसी इंडिविजुअल लिटिल टोन से जो है वो एड्रेस करते हैं गांव के सभी लोग उस पर्टिकुलर पर्सन को for the life time. They have conventional और real names too, but they are rarely used. उनके असली नाम भी होते हैं लेकिन वो रेयरली ही यूज़ किए जाते हैं इस गांव के लोगों के द्वारा। वो मेनली उसी विसल या फिर उसी इंडिविजुअल लिटिल ट्यून का इस्तेमाल करते हैं जो कि उसके बर्थ के टाइम पे उसकी मदर के द्वारा कंपोज की जाती है उस बच्चे के लिए। तो गांव के सभी लोग जो है वो उसी ट्यून से एड्रेस करते हैं उस पर्टिकुलर पर्सन को। और ये यूनिक ट्रेडिशन जो है ये सेंचुरी से चला आ रहा है। और जब Prime Minister Narendra Modi जो कि इस विलेज की विजिट पर थे वो वहाँ पर पहुँचे तो इस गांव के लोगों के द्वारा जो है उनके लिए भी एक स्पेशल ट्यून जो है वो कंपोज की गई और उन्हें सम्मानित किया गया। The custom of assigning tunes to residents here is known as jingrwai lawbei. ये इसका नाम है इस ट्रेडिशन का, जो ये ट्यून्स असाइन की जाती है बर्थ के टाइम पे। तो इस ट्रेडिशन का जो नाम है, इस कस्टम का नाम है आपका जिंगरवाई लॉबेई, जिसका अर्थ है song of the clan first woman, a reference to the Khasi people's mythical original mother. And then the Ministry of Tourism recently nominated the village of village for the UNWTO Best Tourism Village Contest from India. To thanks the PM for his effort, a tune was composed by a woman in a village in his honor. तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा जो है इस गांव को, जो कि मेघालय का Kongthong village है, इसे UNWTO best tourism village contest के लिए नॉमिनेट किया है फ्रॉम इंडिया। और इसी को जो है वो अप्रिशिएट करने के लिए, थैंक्स करने के लिए गांव की महिला द्वारा जो है Prime Minister Narendra Modi ji के लिए एक ट्यून जो है वो कंपोज की गई है इन हिज ऑनर। तो ये एक इस गांव का एक यूनिक ट्रेडिशन है, आपको गांव का नाम ध्यान में रखना है, Kongthong village. ये मेघालय का एक गांव है जहां पर मेनली खासी पीपल्स जो है वो रिसाइड करते हैं। और इनके इस ट्रेडिशन जो कस्टम है of assigning tunes to residents, जो कि नाम है इसका jingrwai lawbei, which means the song of the clan's first woman. ये आपको ध्यान में रखना है, इनका ये यूनिक कस्टम है जो कि सेंचुरी से चला आ रहा है।